तो हेलो दोस्तों वेलकम टो चैनल टेक्नमाश्रमेंट तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि जूम क्लाउड मिटिंग जो एप है वो कैसे यूज करना है काफी लोगों की रिक्वेस्ट आए कि भाई जूम क्लाउड मिटिंग अप यूज क स्टाइड तो दोस्तों जैसे का आप देख सकते हैं यह मेरी मूबाइल स्क्रीन और अब ही मैं आपको एक्दम फर्स से सिखाता हूं मैंने जूम मिटिंग डाउनलोड कर लिया है देखिए देखिए अब ही अगर आप अगर आप आप स्टूडंट एज पार्टिसिपेंट इसमें पार्टिसिपेंट करना चाहते है तो आपको साइन अप या साइनिंग करने की कोई जरुवत नहीं लेकिन हाँ अगर आप खुद की मीटिंग तयार करना चाहते हैं और मीटिंग होस्ट करना चाहते हैं तो आपको साइन अप इस असेंचियल तो यहाँ पर काफी सार आपको भी ऐसे लिंक आएगे आपको इसे सिंप्ली टैप करना है उपन विद जूम करना है ओके ओके तो अभी देखो अभी अगर आपके होस्ट ने मिटिंग चालू नहीं की होगी तो आपको ऐसे स्क्रीन दिखेगी अभी मैं मेरे दूसरे मुबाइल से मिटिंग चालू कर प्लीज एंटर योर नीम यहां पर मैं मेरे नाम डाल देता हूँ आपका जो भी नाम होगा आप डालेंगे क्योंकि यह जो नाम है वो डिस्प्ले होने वाला है बहाँ पर सुद्ध यहां पर रोके कर देता हो आप देख सकते हैं कनेक्टिंग हो रहा है सो देखिए अभी जो होस्ट होगा वो आपको एड्मिट करेगा तो यहाँ पर मैं दूसरे मोबाइल से यह देखुए हो सो मैंने यहाँ पर एड्मिट कर लिया है आपको यहाँ पर कनेक्टिंग दिखा रहा है यहाँ पर आपको क्या करना है यहाँ पर आपको कॉल ओवर इंटरनेट करना है यहाँ पर पर्मिशन दे देनी है जाओ की तो जैसे के आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर आ चुका हूँ यह मेरे दूसरा आकाउट से बह जाओ आपको आवाज आएगी हलो अभी मेरे दूसरे आकाउट से बह जाँ हूँ जैसे के आपने सुनाuen और आपको आज Lumτο आज आएकिस आवाज तरता हुए हाँ फर्स्ट फर्स्ट आप्शन है अन्मिउट का अगर आपको कोई एंसर क्या देना हो तो यहाँ पर आप अन्म्यूट करके एंसर दे सकते हूँ दूसरा option है start वीडियो का सो यहाँ पर आपको permission दे दे नहीं है सो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं मेरी वीडियो स्टार्ट हो चुकी है सो आप यहाँ श्टॉप कर देता हो इसे आपको share का option आपको as a participant यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि host ही कर सकता है सिर्फ और यहाँ पर option है participant आप देख सकते हैं यहाँ पर जितने भी अपनी students वीरा participants होंगे वो यहाँ पर दिखते हैं आप दो है यहाँ पर दो दिख रहे हैं और अगर आपको अपना नाम चेंज करना हो आप क्या कर सकते हैं यह है यह जो एक number को है यह मेरा account है आपका account हो का यहाँ पर आपको जाना है यहाँ पर rename करना है आप यहाँ से rename भी कर सकते हैं और simply ok कर देना है यह हो गया अब यहाँ आपको यहाँ पर है more में आपको disconnect audio आपने जैसे पहले join audio किया था वो अभी वैसे ही disconnect audio भी कर सकते हैं आप तो यहाँ पर अगला option है chat chat मतलब आपको query हो और host जो वह आपकी सुन नहीं रहा मतलब उनका voice audio बंद हो तो आप यहाँ से chat करकर भी उनको message बेज सकते यहाँ पर मैंने everyone को message बेज दिया तो यहाँ पर अगला option है raise hand तो देख सकते हैं आप hand raise करने पर जो आपको दिखा देता हूं है आप participants में तो देखिए मतलब आपको एकादा answer देना हो और तो आप ऐसे हाथ raise कर सकते हैं इससे host को पता चल जाएगा कि यहाँ पर host के पास भी notification आ जाता है कि आपने hand raise किया है तो इस रहा से आप hand भी raise कर सकते हैं और नीचे के name नीचे के दोना option आपको कुछ इतने काम के लिए तो यहाँ पर participants दिखेंगे और आपको Leo meeting करनी हो तो यहाँ पर आप Leo करेंगे यहाँ पर आपको दबाना है Leo और यहाँ से simply Leo meeting है तो देखा आपने कितना असान था तो दोस्तो अभी जो है अभी मैं as a host बताने वाला हुआ को कैसे यूज़ करना है तो आपको पहले host होने के लिए आपको एक तो sign up करना पड़ेगा या sign in करना पड़ेगा अगर आपका already account है तो आप sign in कर सकते हैं लेकिन आपका account नहीं है तो आपको sign up करना पड़ेगा मेरा account है तो मैं यहाँ पर sign in कर देता हूँ गूगल से बताया थे मैंने अकाउंट तो यह आपको Google को चला जाएगा आप यहाँ पर मैंने मेना अकाउंट से लिक कर लिया है ओके तो यहाँ पर आपको सिंपली यह करने का बाद लॉन जूम कर देना है ओके सो यह कनेक्टिंग दिखा रहा है सो यह आपका एज़ो होस साइन अप करने पर इसी डिस्पली आती है आपको आपको अभी और नेधिक उठ्प क्लिप ओडड़ करने के बास आपको सिंपली बाहर आना है अपने वाट्सैप में जाना है और यहाँ पर आपको वह पेश्ट कर देना है पेश्ट कैसे करना है मैं फिर से दिखा देता हुए तो आपको पेश्ट करने के लिए का करना है टाइप मेसेज पर सिंप्ली एक से दो सेकंड के लिए होल्ड करके रखना है और यहाँ पर पेश्ट का ओप्षन आ जाएगा यह देखे जूम क्लाउड मेटिंग आपको सेंड कर देना है सो मैं यहाँ पर अपनी दूसरी मोबाइल की स्क्रीन डेकॉर्डिंग स्टार्ट कर देता हूँ जिससे आपको समझेगा की होस्ट कैसे होता है सो दोस्तों यह मेरी दूसरी मोबाईल की स्क्रीन रेकॉर्डिंग सो यहाँ पर देखें यहाँ पर मुझे एक मेसेज आ चुका है सो यहाँ पर हमें सिंप्ली करना है यह लिंक पर ओपन करना है आप देख सकते हैं जैसे कि अज़ पार्टिसिपेंट मूबाईल पर दिखा रहा है कि होश्ट ने अभी तक मिटिंग चालू नहीं किये सो मिटिंग चालू करने के लिए क्या करना है जूम पर जाना है और यह देखें यहाँ पर मिटिंग में देखें यहाँ पर आपको स्टार्ट का ओप्शन ही यहाँ पर स्टार्ट दबाना है कि यह कनेक्टिंग हो जाए तो कि मैं विडियो बंद कर देता हूँ ओके सो अभी मैंने मीटिंग स्टार्ट कर दिया आप देख सकते हैं मेरे अज़ पार्टी सिपंट मूबाइल पर भी कनेक्टिंग दिखा रहा है तो देखें आपको इधर जब आपको दिखा रहा है कि वेटिंग रूम में है तब यह host के mobile पर दिखा रहा होता है कि उसे admit करना है या नहीं सो मैं यहाँ पर admit कर लेता हूँ सो देखिए यहाँ पर loading स्टार्ट हो गई ओके सो यहाँ पर भी connecting हो रहा है सो आप देख सकते हैं यहाँ पर call over internet कर देता हूं है सो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरी दो स्टार्ट हो गई है एक एक जो है एक मिनिट यह जो है यह मेरा host account है और यह participant account है सो अभी मैंने बता है था कि raise hand करने पर होस्ट को notification जाता है सो मैं यहाँ पर raise hand कर दा हूं एक मिनिट सो देखिए यहाँ पर raise hand करने पर देखिए यहाँ पर host के mobile में notification आ चुका है कि raise hand भी पूल रहे कि सो इस तरह से आप raise hand कर सकते हैं अगर host आपकी participant बहुत जादा बूल रहा है तो आपको उन्हें मूट करना है तो आपको क्या करना है participants में जाना है simply और यहाँ पर देखिए mute all का option है यहाँ पर नीचे mute all का option है अपको इसे mute all करना है में बताता हूँ, यहाँ पर मैं अन्म्यूट करता हूँ, अन्म्यूट कर लिया मैंने, देखो यहाँ पर वेवज आ रही है, मतलब मैं बोल रहा हूँ, सो अब मैंने Mute All किया Mute All देखो यहाँ पर participant की mobile पर host muted everyone so ऐसे आपको notification आ जाएगा so और क्या क्या options है इसमें report वगेल नहीं करना है सो अभी सबसे main चीज screen share करें as a host so यहाँ पर आपको जाना है share का option है यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जाना है यहाँ पर काफी सारे options है पहला है गूगल जायू box photo document वगेरा आपको क्या करना है आपको यहाँ second last option screen पर जाना है सो यहाँ पर स्टार्ट करना है मैं को permission देनी पड़े कि मैंने permission दे दिया है ओके सो यहाँ पर participant के mobile पर देखिए यहाँ पर आ गया है कि मैं screen share कर रहा हूं सो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं screen share हो चुकी है आप ऐसे ही फोटो वगेरा आपके students को दिखा सकते हैं और अभी अगर आपको यहाँ पर एनोट करना है मतलब लिखना है इसको screen पर सो यहाँ पर आपको जाना है zone में और यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर option मिलेगा कि एनोटेशन का सो यहाँ पर जाके annotation करना है आपको पेन देख सकते हैं अभी मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ दिखें को दिख रहा है यहाँ पर as a participant में कि मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ इस तरह से आप screen पर लिख भी सकते हैं और highlight अभी यहाँ पर एक आदर टेक्स हो रहा है तो इस तरह से आप screen share भी कर सकते हैं तो अब यहाँ पर आपको वाइड़ बोर्ड शेयर करना है यहाँ पर लास्ट ऑप्शन ए शेयर वाइड़ बोर्ड ऑश्यों यहाँ पर आप देख सकते हैं यह जो आप्शन ही पार्टिसिपेंट भी आपको एनोट कर सकते ह है आपको क्या करना है पार्टिसिपेंट्स में जाना है और आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने स्टार्ट कर दिया है नोशन तो यहाँ पर अभी मैं लिखता हूं यहाँ आपर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिखा यहाँ पर यह जो वाइड बोड है जो पार्टिसिपेंट के डिस्प्लेवर वहाँ पर मैंने जो यहाँ पर लिखा वह यहाँ पर आ रहा है देखो मैं कुछ भी लिख रहा हूं यहाँ पर वह आ रहा है तो इस तरह से आप पार participant भी मितलब us whiteboard भी शेर कर सकते हैं सो यहां पर में whiteboard बन कर रहा हूं stop share so देखिए so दोस्त इसी तरह से आप use कर सकते जूम cloud meeting app सो थैंक्स पर वाजिंग दोस्तो ऐसे इसे टेक्नोगाजी शे जोड़ी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल टेक्नोवाश्रमेंड को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए थैंक्यू